सो नॉर्मली कहा जाता है कि अगर आप एक अच्छे म्यूचुअल फंड का चुनाव करते हो, अच्छे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट कर रहे हो, एसआईपी कर रहे हो या लमसम कर रहे हो, तो लॉन्ग टर्म में अच्छे पैसे बन सकते हैं। लेकिन अगर वहीं आप अगर एक अलग गलत म्यूचुअल फंड आपने चुनाव कर लिया या एक गलत कैटेगरी में डाल दिया, गलत स्कीम में इन्वेस्ट कर दिया ना, तो लॉन्ग टर्म में वही रिटर्न थोड़ा सा कम बनेगा, राइट। सो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं my favourite three mid cap mutual funds. तीनों म्यूचुअल फंड्स के बारे में बात करूंगा, लेकिन सर ये मेरे फेवरेट है, हो सकता है आपके हो ना हो, कोई यहां बाइंग रिकमेंडेशन मेरे तरफ से नहीं है। मैं आपको सब चीज दिखाऊंगा कि मेरे रिटर्न्स दिखाऊंगा लाइव, मैंने उतना कितना बनाया, उसमें कितने रिटर्न्स है, सब कुछ दिखाने वाला हूं। लेकिन डेफिनेटली आपको जो लगता है कि आपकी नजर में एडवाइजर है, अच्छा है, जो मुझे हित सोचता है और करता है, उससे आप बिल्कुल डेफिनेटली आप उससे बात कर सकते हो। जी हां, यहां हम बात करने वाले हैं दो लाख एक बार हम जमा होगा, और ऐसे म्यूचुअल फंड में लिटरली ताकत होती है कि अगर आप एक बार भी दो लाख रुपए जमा करते हो, केवल एक बार, बार बार नहीं करना, केवल एक बार आपने दो लाख जमा कर दिया, लॉन्ग टर्म में वैल्यू एक करोड़ रुपए बन सकती है। बार बार यहां आपको जमा करने की जरूरत नहीं है, सिंगल टाइम, केवल वन टाइम इन्वेस्टमेंट है। लेकिन उस एक दो लाख को, क्योंकि हम यहां बात करने वाले हैं दो लाख को, अब ये दो लाख को आपको किस तरह डिवाइड करना है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो मैं तीन इंपॉर्टेंट फंड्स के बारे में बात करने वाला हूं, तीनों मिड कैप कैटेगरी के हैं। देखो यहां कोई ऐसी बात नहीं कि बहुत सारे फंड नहीं रिटर्न देते, बिल्कुल देते होंगे, आप निवेश उसमें कर सकते हो, लेकिन आज का टॉपिक केवल मिड कैप पे है। अब ये मिड कैप ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जिनका रिटर्न बहुत शानदार रहा है और अच्छी बात है कि रिस्क फ्री रहते हैं, सबसे अच्छी बात है, बात करेंगे तो सो इंपॉर्टेंट क्या है, इन्वेस्ट करने से पहले नॉर्मली हम लोग क्या बात करते हैं, हमेशा फंड सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। और अगर आपको फंड्स कैसा चाहिए, आपके फंड्स कैसे हैं, अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म नहीं कर सकते हैं, पोर्टफोलियो कैसा है, डेफिनेटली आप मुझसे जुड़ सकते हो। पोर्टफोलियो डिजाइन व्हाट्सअप कर सकते हो, मेरा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। बहुत ही बेसिक कंसल्टेंसी फी रहती है, आराम से आप उस पर देख सकते हो। चलो, तो इंपॉर्टेंट क्या है, फंड सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। जो मैं हमेशा लोग कहता हूं कि सर आप जब भी म्यूचुअल फंड की इंडस्ट्री में एंट्री करो, आप ज्यादा पैसा लगा रहे हो, इन्वेस्ट लमसम कर रहे हो, एसआईपी कर रहे हो, आप फंड सिलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। और केवल एक फंड सिलेक्शन कारण लोगों को ना, किसी को पता चला कि हां किसी को सत्तर लाख का फायदा हुआ, पता चला किसी को केवल पचहत्तर लाख का हुआ, किसी को पचासी लाख का हुआ। तो ये डिफरेंस केवल आते हैं फंड सिलेक्शन की बात है, क्योंकि more than five thousand mutual fund से कैटेगरी है यार। अब बात करें दूसरी इंपॉर्टेंट बात, क्या आपको ध्यान रखना चाहिए, आप ऐसे म्यूचुअल फंड का चुनाव आपको करना चाहिए जो आपकी नजर में हो कि रिस्क फ्री हो, ज्यादा उसमें रिस्क इन्वॉल्व ना हो। हालांकि रिस्क लॉन्ग टर्म के लिए कोई होता नहीं है, लेकिन जो लोग रिस्क का डिफिनीशन नहीं समझना चाहते उनके लिए मैं यही कहता हूं कि देखो आप ऐसे म्यूचुअल फंड लो जहां ज्यादा रिस्क ना हो, रिस्क फ्री रहे और रिटर्न भी आपको मिलता रहे। तो ये तीनों चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, एक अच्छा फंड, रिस्क कम, रिटर्न ठीक ठाक, ये तीन इंपॉर्टेंट क्लासिफिकेशन है। अब सबसे पहले मैं बात करने वाला हूं, जो फंड की मैं बात करूंगा वो है हमारी कैटेगरी में मिड कैप म्यूचुअल फंड्स। एक ऐसा म्यूचुअल फंड जिसका रिटर्न की बात करें दो हज़ार चौदह से, ध्यान देना ये पहला मिड कैप फंड है, मेरा फेवरेट है।
देखो, आप निवेश कर भी सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, ये आपके ऊपर है, लेकिन ये मेरा फेवरेट है। 2014 में इस फंड का लॉन्च हुआ, आज इस फंड को 10 इयर्स हो चुके हैं। कितना? 10 साल हो चुके हैं। 10 सालों का रिटर्न इसका एवरेज है 26.24 एनुअल रिटर्न्स। देखो, मैं आप लोगों से क्या कहता हूं, जब भी म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करो, 1 2 3 साल कोई मायने नहीं रखता मेरे भाई। आप इंपॉर्टेंट है कि ये फंड कितना पुराना है और कितना रिटर्न अच्छा दे रहा है। 26.24% का रिटर्न। अब बोलोगे आपके पैसे को ये म्यूचुअल फंड मैनेजर कितने कंपनियों में लगा रहे हैं? सर 24 कंपनियों में लगा रहे हैं, ठीक है ना, 24 कंपनियों में आपका पैसा जा रहा है। अब आप बोलोगे सर लास्ट 5 ईयर में कितना रिटर्न दिया है? इस फंड ने पिछले 5 सालों में 38% का एनुअलाइज रिटर्न दिया है। कितना? 38%। अब बोलोगे संदीप भाई आपको कितना मिला? सर ये आपके, आपके सामने स्क्रीनशॉट है, मुझे मिला 83%, मुझे अभी मिल रहा है। लेकिन कोई यहां लालच मत करना कि मुझे मिल रहा है, आपको मिल सकता है। देखो, mutual fund is always long term का गोल है, लॉन्ग टर्म आप करोगे डेफिनेटली आपको मिल सकता है। थोड़ा सा इस म्यूचुअल फंड के आपके बारे में बताना चाहूंगा, कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग रहेगी और इसके माध्यम से आपको काफी कुछ इंफॉर्मेशन लगातार मिलेगी। तो मैं आपको बताना चाहूंगा जो हमारा है और इस फंड का जो नाम है, इस फंड का नाम है आपके सामने है, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ये मैंने आपके सामने ऑन कर दिया है और ये फंड का नाम है मोतीलाल ओसवाल का मिड कैप अपॉर्चुनिटी फंड। जब भी काफी लोग मुझसे पोर्टफोलियो बनवाते हो, ये फंड जरूर मेंशन करता हूं मैं, हमेशा कोशिश रहती है इस फंड को जरूर मेंशन करूं। अब देखो, अब ओवरऑल आप देख सकते हो 5 सालों में इसका रिटर्न 38.85 रहा है एंड ओवरऑल 26.24 है। आप बोलोगे संदीप भाई 74,000 मैंने इन्वेस्ट किया है अभी तक, कोई लमसम खासकर उतना ज्यादा नहीं किया, एसआईपी वगैरह लगातार चल रही है। आप देख सकते हैं 83.28% मुझे रिटर्न मिल रहा है, ठीक है। अब इस फंड की बात करें, 24 कंपनियों में आपका पैसा जा रहा है, ठीक है ना। अब 24 कंपनी में आप देख सकते हैं Jio financial services, Vodafone Idea, Zomato, Kalyan jewellers, Persistent system, Polycab India, Coforge limited, ये सब ऐसी बड़ी कंपनियां हैं स्टॉक मार्केट में दिग्गज में, जहां आपका पैसा म्यूचुअल फंड मैनेजर लगा रहा है, सो that आपको रिटर्न ठीक ठाक मिले, क्योंकि ये भी करना बहुत जरूरी है my dear friend. Expense ratio की बात करें बहुत कम है, जो हमेशा आपको देखना चाहिए। हमेशा कोशिश करो डायरेक्ट प्लान में इन्वेस्ट करो। अगर आप डायरेक्ट में इन्वेस्ट नहीं कर सकते तो 1% आपको लेस मिलेगा, कम मिलेगा लॉन्ग टर्म में। बहुत मैंने वीडियो ऑलरेडी बना दी है इस पे, तो इसमें आप लमसम कर सकते हो। इसके बारे में इससे ज्यादा मैं नहीं बताऊंगा सो that आपका टाइम लॉस हो। सेकंड म्यूचुअल फंड के बारे में बात करूंगा, जी हां, वो है हमारा HDFC mid cap fund. HDFC mid cap fund के बारे में बात करना चाहेंगे। अब HDFC mid cap opportunity fund के बारे में देखो, 2007 से ये फंड है और 23% रिटर्न अभी तक मिल रहा है, 56% मुझे मिल रहा है सर। ओवरऑल, ओवरऑल 23%, 56% मुझे मिल रहा है। अब आपके सामने है सर 5 सालों में 31% का रिटर्न और ओवरऑल 23%। आप बोलोगे संदीप भाई आपको सर 56.14% रिटर्न मिल रहा है, आपके सामने सब कुछ है। तो कुछ लोग यकीन नहीं करते, बोलते हैं संदीप भाई इतना पोर्टफोलियो है क्या, झूठ बोलते हो ऐसा वैसा। भाई साहब है, मेहनत की है, 4 साल 5 साल इन्वेस्ट किया है, और अगर मैं आप लोगों को कुछ बता रहा हूं तो मैंने किया है, इसीलिए मेरा रेशियो अलग है सर। मैं कम से कम 60% म्यूचुअल फंड में करता हूं, 40% में करता हूं शेयर मार्केट में। तो मेरा इन्वेस्टमेंट कंप्लीट है, रियल एस्टेट में भी कर रहे हैं, गोल्ड में भी कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट हर जगह होनी चाहिए, मुझे ऐसा फील होता है। तो H D F C mid cap आपने देख लिया है, बहत्तर कंपनियों में आपका पैसा जा रहा है। कितना? 72 कंपनीज में पैसा जा रहा है। म्यूचुअल फंड मैनेजर को लगता है कि ये कंपनी अच्छा परफॉर्म करेगी, उसका स्टेक ले लिया, ये ले लिया, वो ले लिया, तो ऐसे कंपनी में आपका पैसा जा रहा है। तो लॉन्ग टर्म में, क्योंकि अभी मैं आपके दो लाख को डिवाइड करने वाला हूं। कुछ लोग बोल रहे होंगे सर आपने तो बोला है कि दो लाख हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि उस दो लाख को डिवाइड कैसे करोगे। चलो तीसरे फंड के बारे में बात करते हैं। जी हां सर, तीसरा हमारा फंड है Axis mid cap fund. Axis mid cap fund के बारे में बात करेंगे। पिछले पांच सालों का 27% का रिटर्न है, आपके सामने स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी चल रही है। ओवरऑल लगभग 21% का रिटर्न मिला है। अगर आप बोलोगे संदीप भाई आपका कितना रिटर्न है, मुझे सर पचपन दशमलव नौ छह मतलब 56% का रिटर्न मुझे मिला है। 92,000 मैंने इन्वेस्ट कर दिया है जो एसआईपी के माध्यम से लगातार चल रहा है। तो ये फंड है आपके सामने, थ्री स्टार रेटिंग है सर, इसमें भी आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। अब आप देखोगे तीनों का आप देखोगे रिटर्न, तो आप एक चीज आपको समझ में आएगा, मैं आपको दिखाना चाहता हूं, एक मिनट, यस। अब एक चीज आपको देखो बहुत इंपॉर्टेंट समझ में आएगा कि तीनों का अगर एवरेज देखोगे, पहला सर 21.28, दूसरा 26 पॉइंट, सॉरी पहला 26.24, दूसरे का रिटर्न 23%, तीसरे का रिटर्न आ, कितना है, तीसरे का रिटर्न है सर 21.28। तीनों का मैंने एवरेज किया तो लगभग 20 23 लगभग एवरेज आ रहा है। अब तीनों का जब एवरेज आप करोगे और किस तरह इसको डिवाइड करना है, लमसम क्या प्लानिंग है, लमसम हमारी प्लानिंग है कितना सर, दो लाख का लमसम करना है। और इसको डिवाइड कैसे मैं कर रहा हूं आपके सामने बहुत ही सिंपल डिवाइड है। मैं ये नहीं कहता दो लाख किसी एक फंड में पूरा डाल दो, नहीं करने का, बिल्कुल नहीं करने का, ऐसे में मजा नहीं आता यार। मतलब और भी फंड के थोड़ा सा एक्सपीरियंस आपको मिलना चाहिए और फंड को एक्सप्लोर करो आप। H D F C mid cap sir fifty thousand. और एक इंपॉर्टेंट चीज, आपका इन्वेस्टमेंट कुछ भी हो सकता है, कोई भी जरिया हो सकता है। मैंने क्या मिड कैप फंड के बारे में बात किया है, स्मॉल कैप भी होते हैं, लार्ज कैप भी होते हैं, कुछ ऐसे इंडेक्स फंड होते हैं जिसके बारे में मैंने वीडियो बनाया था कि उसमें भी निवेश कर सकते हो। यहां मैं केवल आज की वीडियो मिड कैप के बारे में बता रहा हूं जहां मैंने इन्वेस्ट किया है। एक्सिस मिड कैप के बारे में बात करेंगे, यहां फिफ्टी थाउजेंड रुपीज डाल सकते हो। देखो आपका पोर्टफोलियो भी रेडी हो रहा है यार। आप दो लाख का जो पोर्टफोलियो मैंने बात किया है, ये आपका दो लाख में दोनों मैंने, अगर मैं रहूं, ये मेरा ओपिनियन है, मैं फिफ्टी थाउजेंड इसमें डालूंगा, फिफ्टी थाउजेंड इसमें डालूंगा और मोतीलाल ओसवाल में मैं एक लाख का लमसम करना चाहूंगा। और बस मार्केट की स्थिति देखूंगा कि मार्केट की स्थिति कैसी है, और अगर मार्केट की स्थिति थोड़ी सी मुझे ऐसा लगता है कि लमसम करने का मौका है, बिल्कुल करूंगा। और इन तीनों में अगर मैं दो लाख इन्वेस्ट करता हूं तो आपको मैं दिखाना चाहूंगा, काफी लोग को पता चलेगा। अगर तीनों में आप इन्वेस्टमेंट करते हो तो देखो कैसा इसमें लॉन्ग टर्म में रिटर्न कैसे बनता है। मैंने ये एसआईपी कैलकुलेटर आपके सामने ओपन किया है, ठीक है, आपके सामने देख सकते हैं। लमसम की बात करें तो देखो दो लाख रुपए यहां मैं मुझे इन्वेस्ट करना है, मैंने दो लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर दिया। मैंने एवरेज ट्वेंटी परसेंट लेके चल रहा हूं।
ठीक है, 20 से ऊपर नीचे थोड़ा बहुत हो सकता है, तो उसके लिए माफ कर, माफी दीजिएगा मुझे, हो सकता है 18 हो जाए, 19 हो जाए, लेकिन 22 23 भी हो सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। And on average 20% return लेके चल रहा हूं मैं। आपने इन्वेस्टमेंट केवल एक ही बार किया है, बार बार नहीं किया है। लमसम कैटेगरी मतलब वन टाइम एक बार करके भूल गए, ये ऐसे फंड है ना, एक बार करके अपन ने भूल गए, चलो करके भूल गए। और केवल 22 साल की बात करूंगा, कैलकुलेट करते हैं, आपने 2 लाख इन्वेस्ट किया, 1 करोड़ वैल्यू बन गई। कुछ लोग बोलेंगे सर 22 साल, भाई आपने एक बार तो इन्वेस्ट किया है, बार बार थोड़ी उसको देखना है। आपने इन्वेस्ट करके अपने काम में लग गए, कहीं से पैसे आए आपने निकाले डाल दिए, दोबारा 5-6 साल बाद जरा से नींद खुली, अरे इतना रिटर्न हो गए, चलो 2-4 लाख और डाल देते हैं उसमें, फिर आपने उसमें डाल दिया। तो ये ऐसे पैसे होते हैं ना कि भाई साहब आपको डाल के आराम करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं हो। देखो लेकिन कंपाउंडिंग इतनी ताकत होती है, मैं सच बताऊं आप लोगों से, आपने देखा ये चीज, और मैं अगर डिटेल में आप जाओगे तो आपको समझ में आएगा। 5 साल में आपकी 2 लाख की वैल्यू 5 लाख ही बनी है, 10 सालों में 2 लाख की वैल्यू आपकी बन गई है 12 लाख। लेकिन धीरे धीरे 15 साल, आप देखो 15 से 22 की कहानी, 15 सालों में 30 लाख, फिर 53 लाख, फिर 76 लाख, फिर 1 करोड़। अगर आप यहां 5 साल और रुक गए, 5 साल नहीं 3 साल, केवल 3 साल, अगर देखो कंपाउंडिंग की ताकत क्या होती है, मैं आपको वही बताना चाहूंगा। कंपाउंडिंग की ताकत होती है मेरे प्यारे दोस्तों कि 22 साल तक तो आपको आपको मेहनत करनी पड़ी। लोग जो बोलते हैं ना यार पैसे नहीं बन रहे, मैं आपको सच बताऊं, रुको मार्केट में, मार्केट में रुक के देखो, बीच में में गिरावट, मार्केट का उथलना पुथलना, बजट, इलेक्शन सब आएगा, सबको झेलने जाना है भाई। ये इन्वेस्टर यही तो होते हैं। 22 साल में आपने जो 1 करोड़ वैल्यू बनाई, केवल केवल 3 साल लगा उसको 2 करोड़ बनने में। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूं मेरे प्यारे लोग, यही दिखाना चाहता हूं कि आप लोग ना ये देखो, आप जब 1 करोड़ के पीछे 1 करोड़ बनने में बहुत समय लगता है, 50 लाख बनने में समय लगता है। मेरा 21-22 लाख अभी बना 4 सालों में, मुझे मालूम है 50 लाख देरी में बनेगा, लेकिन 50 60 70 इसके बाद मामला बहुत तेजी से होगा। बस आपको ध्यान रखना है, रिमेन इन्वेस्टेड रहना है। ये छोटी छोटी ट्रिक्स जो मैं आपको बताता हूं, इतना लमसम कर लो, बाकी आप कर सकते हो, और करने के बाद डेफिनेटली मार्केट में आप अच्छा खासा रिटर्न बना सकते हो, राइट। सो आज की वीडियो कैसे जरूर बताना, चैनल पे नए आए हो सब्सक्राइब मुझे लगता है कर लिया होगा जरूर। एंड बाकी मिलते हैं कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।